Hello guys, welcome to all of you. Welcome बच्चों। हम पढ़ रहे हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन और Quadratic Equations में दिस इज़ पार्ट टू। ठीक है, लास्ट क्लास में हमने ये स्टार्ट किया था, आई एम श्योर आप लोगों ने वो वीडियो वॉच किया होगा। आज हम उसको आगे लेके जाएंगे और आज हम Quadratic Equations में बात करेंगे sum and product of roots की। मैं आपको थोड़ा सा याद दिला देता हूँ बेटा, हमने लास्ट क्लास में क्या किया था एक बार थोड़ा सा याद दिला देता हूँ। हमने डिस्क्रिमिनेंट पढ़ा था, अगर आपको याद हो, है ना, डिस्क्रिमिनेंट पढ़ा था। थोड़ा सा यहीं से शुरुआत कर लेता हूँ। डिस्क्रिमिनेंट क्या था? B square minus four A C, और इस पे डिपेंड करते थे नेचर ऑफ रूट्स, मतलब रूट्स हमारे कैसे बनने वाले हैं वो कौन डिटरमाइन करता है, वो डी डिटरमाइन करता था। यदि डी ग्रेटर देन ज़ीरो है तो हमने कहा था जो रूट्स होंगे वो रियल एंड अनइक्वल होंगे, रियल एंड अनइक्वल बोल दो या डिस्टिंक्ट बोल दो। डी इक्वल टू ज़ीरो है तो बच्चों रूट्स कैसे थे? रूट्स हमारे रियल एंड इक्वल थे, रियल एंड इक्वल थे। और तीसरा, अगर डी लेस देन ज़ीरो है तो हमने कहा था रूट्स जो होंगे हमारे वो कॉम्प्लेक्स होंगे या इमेजिनरी होंगे। ये बात हमने डिस्कस कर ली थी, ये लास्ट वीडियो में हमने किया था। इसके अलावा एक दो बातें और समझिए और फिर हम क्वेश्चंस पे आते हैं। यदि इफ लिखिएगा जरा, if alpha beta are the roots of, अगर अल्फा बीटा रूट्स हैं, if alpha beta are the roots of किसके, a x square, a x square plus b x plus c equal to zero, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के बेटा ए अल्फा और बीटा रूट्स हैं। तो याद रखो, याद रखो दो बातें, एक तो sum of roots which is alpha plus beta, alpha plus beta आपका इक्वल होगा हमेशा माइनस बी बाई ए के, हमेशा सर, हमेशा वाली बात है बच्चों। और अल्फा इंटू बीटा होगा आपका सी बाई ए के, हमेशा सर, हमेशा। जैसे मैं सिंपल सी एक बात पूछ लेता हूं, अगर two x square minus five x या plus five x plus one equal to zero एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो अल्फा प्लस बीटा किसके बराबर होगा, minus b by a which is minus five by two, और अल्फा इंटू बीटा किसके बराबर होगा, that is one by two. इतनी बात समझ में आ गई हमें। देखो बेटा ये समझ में आ गया सबको। अब हमारे पास अलग-अलग से सवाल आते हैं, अलग-अलग क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैं आपको बताऊंगा, बट एक दो चीज़ें मैं यहाँ पे आपको डिराइव करवा देता हूँ। जैसे कई बार हमसे पूछ लिया जाता है alpha square plus beta square की वैल्यू बताओ, ये बड़ा कॉमन सा सवाल है। तो आप मुझे ये बताओ, क्या मैं इसे अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta लिख सकता हूँ? कैसे सर? देखो alpha plus beta a plus b का होल स्क्वायर ओपन करो बेटा, तो alpha square plus beta square plus two alpha beta minus two alpha beta, तो प्लस टू अल्फा बीटा से minus two alpha beta cancel out हो जाएगा, यही बचेगा ना।
तो इस चीज़ का बड़ा यूज़ होता है, ध्यान रखिएगा। क्यों? क्योंकि हमसे alpha square plus beta square पूछा जाता है। अल्फा प्लस बीटा हम यहाँ से निकाल लेते हैं और अल्फा इंटू बीटा हम यहाँ से निकाल लेते हैं। इन दोनों का यूज़ करके हम alpha square plus beta square, ऐसे कोई भी वैल्यू पूछे हम निकाल सकते हैं। मैं आपको अभी बताऊंगा। एक लास्ट बात और इसमें बच्चों, इसका उल्टा, इसको भूल जाओ। अगर आपको ऑलरेडी अल्फा बीटा पता है, if alpha beta are the roots, अगर हमें पता है कि alpha beta are the roots हैं किसी इक्वेशन के, लेकिन हमें Quadratic Equation नहीं पता कौन सी है वो, तो ध्यान रखना Quadratic Equation बनाने का फॉर्मूला होता है x square minus sum of roots, लिख लीजिएगा x square minus sum of roots into x plus product of roots plus product of roots is equal to zero. मतलब ये कि अगर हमें Quadratic Equation पता है तो सम ऑफ रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स निकालने का फॉर्मूला ये है, लेकिन अगर हमें रूट्स पता है तो सम और प्रोडक्ट तो हम वैसे ही निकाल लेंगे, तो Quadratic Equation बना सकते हैं। जैसा सवाल पूछा जाएगा वैसे आंसर कर देंगे, समझ गए हो? बाकी क्वेश्चन के थ्रू समझोगे बेटा। मैं सीधा क्वेश्चंस की तरफ लेके चलता हूँ आपको, एक बार ये नोट कर लिया होगा ऐसा मैं समझ पा रहा हूँ। आ जाओ अब सीधा सवाल पे। ये लो पहला सवाल, आओ मिलके करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो पहला सवाल कहता है कि if the roots of this equation, equation ये है, if the roots of this equation are reciprocals of one another. Reciprocals का क्या मतलब है? अगर एक अल्फा है तो दूसरा वन बाई अल्फा है, है ना? तो हमें m का वैल्यू बताना। अब सारी बातें छोड़ो बेटा, मुझे ये बताओ प्रोडक्ट ऑफ रूट्स बताया था तुम्हें, अभी बताया था, किसके बराबर था? सी बाई ए के। सी किसके बराबर है बेटा यहाँ पे? सी है सर ट्वाइस ऑफ, अच्छा सी बाद में देखेंगे, यही था ना। अब अगर दोनों रूट्स एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं तो एक अल्फा है तो दूसरा वन बाई अल्फा होगा, बताओ भाई रेसिप्रोकल है। और सी किसके बराबर है? सी बाई ए। सी है twice of two m minus one और ए है बेटा टू डिवाइड बाय टू। तो कैन we से यहाँ अल्फा से अल्फा कट गया, ये वन आ गया, यहाँ से टू से टू कट गया तो ये टू एम माइनस वन आ गया। तो टू एम का वैल्यू टू आ जाएगा, एम का वैल्यू वन आ जाएगा। हमसे पूछा हुआ था एम का वैल्यू, तो एम का वैल्यू हम कहेंगे वन है, और वन ही इस सवाल का सही उत्तर है। This is the right answer of this question. I am sure बच्चों को समझ में आया। चलिए दूसरे क्वेश्चन पे लेके चलता हूँ, एक बार दोबारा देखते हैं। ये लो दूसरा क्वेश्चन, एक बार दोबारा देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, if the value of p, find if the value of p is real. P की वैल्यू बेटा रियल है, ये गिवन है हमें। तो वो कहता है कि इस इक्वेशन के नेचर ऑफ रूट्स कैसे होंगे। नेचर ऑफ रूट्स का मतलब समझते हो, रियल होंगे, अनइक्वल होंगे, इक्वल होंगे, इमेजिनरी होंगे, कॉम्प्लेक्स होंगे, क्या होंगे बताओ। उसके लिए क्या बोला था आपको सर? उसके लिए डिस्क्रिमिनेंट निकालने के लिए बोला था, बोला था ना डिस्क्रिमिनेंट डी, बेटा यही तो डिटरमाइन करेगा, which is four b square minus four a c. B है इसमें twice of p plus one का स्क्वायर बताओ सही है इतना? माइनस फोर इंटू ए कितना है, ए वन है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, इंटू सी, सी कितना बेटा टू पी है। कैन वी से ये निकालेंगे हम, एक बार निकाल के देखो, ये हमें बताएगा। देखो भाई बच्चे भूल गए हैं बेटा, डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं इसको, डी को, यही तो बताता है कि, कि नेचर ऑफ रूट्स कैसे होंगे, नेचर मतलब कैसा दिखेगा, यहाँ सिर्फ ये बताना है। ब्रैकेट को खोलो बच्चों, तो टू का स्क्वायर तो फोर तो बाहर आ जाएगा, अंदर बचेगा पी प्लस वन का स्क्वायर और माइनस एट पी है, तो ये हो जाएगा फोर टाइम्स ऑफ, ये हो गया हमारा P square plus one plus two P, साथ में हमारा माइनस एट पी, तो four P square plus four plus eight P minus eight P, eight P से एट पी कैंसिल आउट हो गया, इन दोनों में से फोर कॉमन आ जाएगा, पी स्क्वायर प्लस वन। अच्छा एक बात बताइए आप मुझे, सभी बच्चे आप मुझे एक बात बताओ बेटा, कैन आई से दैट अगर पी रियल है तो पी स्क्वायर तो पक्का रियल है, बोलो सही है। और अगर डिस्क्रिमिनेंट हमारा ये आया है तो कैन वी से दैट अगर पी, पी रियल है तो पी स्क्वायर पक्का पॉजिटिव होगा, यस और नो? भाई किसी भी नंबर का स्क्वायर करते हैं तो वो पॉजिटिव ही आता है, तो P square is always positive, तो पी स्क्वायर वन तो हमेशा पॉजिटिव आएगा, इंटू फोर करोगे पूरी वैल्यू पॉजिटिव आएगी। पॉजिटिव का मतलब क्या हुआ, ये ग्रेटर देन जीरो है। और बच्चों प्यारे बच्चों, greater than zero, discriminant greater than zero कब होता है, जब रूट्स होते हैं सर रियल एंड अनइक्वल। तो इसका नेचर कैसा होगा रूट्स का, आप कहेंगे नेचर होगा सर, यही पूछा था बस बेटा, ऑप्शन जो ये होगा वही आंसर होगा। रूट्स कैसे होंगे, आप कहेंगे रियल एंड अनइक्वल। आगे समझ में कर लोगे ना क्वेश्चन? ये लो दोबारा सुनो, दोबारा सुनो फिर से अगले सवाल से। एक और बेहतरीन सवाल, बहुत बेहतरीन सवाल है ये तीसरे वाला सवाल, देखो जरा। कहते हैं A is a single digit prime number. अच्छा सिंगल डिजिट प्राइम नंबर पता है आपको क्या होते हैं बेटा? Single digit prime numbers, prime numbers two three five seven, जिनका केवल वन, जिनके केवल दो फैक्टर होते हैं, वन एंड इटसेल्फ, है ना। तो सिंगल डिजिट प्राइम नंबर में two three five seven. And B is a natural number, B कोई भी नेचुरल नंबर है, सही है। कहता है कि कितनी इक्वेशन बना सकते हो आप x square minus four A x plus three b equal to zero वाली, जिसके रूट्स रियल होंगे। आपको याद है मैंने बताया था रूट्स रियल कहाँ पे होते हैं बेटा, लास्ट वीडियो में भी बताया था। रियल रूट्स कहाँ पे होते हैं, कैन आई से रियल रूट्स के लिए जो डिस्क्रिमिनेंट है वो greater than equal to zero होना चाहिए। भाई ग्रेटर देन जीरो पे भी है, greater than equal to zero, equal to zero पे भी है। तो बस ये लगाओ आप, देखते हैं आप डिस्क्रिमिनेंट निकालो पहले आप। डी किसके इक्वल है, बी स्क्वायर, बी कितना है माइनस फोर ए का square minus four A C, four into A, A one है बेटा कोफिशिएंट एक्स स्क्वायर का, और सी आपका थ्री बी है। ये होना चाहिए sir greater than equal to zero, मैं कहूँगा बिल्कुल सही बात है।
तो यहाँ से ये आ जाएगा हमारा sixteen a square minus twelve b should be greater than equal to zero. इसको उधर ले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, लेके जा सकते हो, प्लस माइनस वाली बात है। तो greater than equal to twelve b हो गया। फोर से कटेगा तो ये फोर आ जाएगा, फोर से काटोगे तो ये थ्री आ जाएगा। आप कहेंगे four a square must be greater than equal to three b. क्या इतनी बात बच्चों को क्लियर है? अब बताओ ए जो है बेटा वो सिंगल डिजिट नंबर है, सिंगल डिजिट प्राइम नंबर है। हमें बतानी है ऐसी ऐसी कितनी इक्वेशंस पॉसिबल है। बहुत अच्छा सवाल है ये, सुनो जरा, लेकिन आसानी से करेंगे। आप सबसे पहले मुझे ये बताओ, सबसे पहले आप मुझे ये बताओ, ए को वैल्यू मैं टू दूंगा, यदि ए को टू दे सकता हूँ, है ना? ए को क्या क्या वैल्यू दे सकता हूँ बताओ? ए को हम टू दे सकते हैं, ए को हम थ्री दे सकते हैं, ए को हम फाइव दे सकते हैं सर, ए को हम सेवन दे सकते हैं। अब अगर मैं बेटा ए को टू देता हूँ तो four into two square, four into two square, ये वैल्यू कितनी हो गई? हाँ, फोर इंटू टू स्क्वायर सिक्सटीन हो गई। अब बताओ सिक्सटीन, थ्री बी सिक्सटीन या सिक्सटीन से कम होना चाहिए, तो बी की वैल्यू क्या क्या पॉसिबल है? वन टू थ्री फोर फाइव। भाई पहली पांच वैल्यू में से कोई भी ले लो। भाई फोर ए स्क्वायर का बेटा वैल्यू आ गया सिक्सटीन, बोलो सही है? क्या पुट करने पे? टू पुट करने पे। तो वन से लेके फाइव तक बी की कोई भी वैल्यू दे दो, सिक्सटीन पॉसिबल है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा थ्री दे के देखो, यदि मैं थ्री देता हूँ, हाँ सही निकाल रहे हैं ना, बताओ थ्री दो जगह थ्री दोगे तो ये कितना हो जाएगा? थर्टी सिक्स, बिल्कुल सही बात है। थर्टी सिक्स में कहाँ तक दे सकते हो आप? कहेंगे सर वन से लेके ट्वेल्व तक, मैं कहूँगा बिल्कुल सही बात है, बोलो सही है बेटा। अगला, अगर मैं फाइव दूंगा तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी? फाइव पे, फाइव पे बताओ कितनी वैल्यू हो जाएगी ये? तो आप कहेंगे सर फाइव पे ये वैल्यू हो जाएगी हमारी हंड्रेड, और हंड्रेड के लिए सोच के देखो वन से लेके थर्टी थ्री तक जाएगा, बोलो सही है, वन से लेके थर्टी थ्री तक जाएगा। सेवन लेता हूँ तो अच्छा यहाँ पे ए स्क्वायर ही आएगा ना, बी स्क्वायर, देख लूँ मैं एक बार मैं सही कर रहा हूँ बेटा, क्योंकि कोई गलती ना हो बस। A is a single digit सही है, B is a natural number, how many this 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 this, तो ये माइनस फोर ए है तो इसका स्क्वायर फोर ए स्क्वायर ही होगा, और माइनस फोर ए सी, तो सही लिख रहे हैं हम, कोई दिक्कत नहीं लग रही मुझे। हाँ तो सेवन लोगे तो कितनी हो गई ये वैल्यू बोलो? तो फोर्टी नाइन फोर जा बेटा, फोर्टी नाइन फोर जा वन नाइन्टी सिक्स, और वन नाइन्टी सिक्स को थ्री से डिवाइड करोगे तो ये वैल्यू आएगी आ, वन से लेके आप जाओगे सिक्स और फाइव, सिक्सटी फाइव तक। तो खूब सारी वैल्यूज़ पॉसिबल हैं, इस चीज़ को सेटिस्फाई करने वाली हमारी खूब सारी वैल्यूज़ हैं, बट कोई दिक्कत नहीं है। कितनी हो गई, बस इन्हीं को तो काउंट करना था, खत्म हो गया सवाल। ये बेटा पाँच है, ये ट्वेल्व है, सेवनटीन, सेवनटीन और थर्टी थ्री कितना हो गया? Forty, forty plus sixty five. Can we say hundred five such values are possible?
Hundred five such values are possible. एक बार दोबारा बता देता हूँ, देखो a is a single digit, b natural number था बेटा। How many equations of the form x square minus four a x plus three b equal to zero will have real roots, बिल्कुल सही किया हमने। तो हमने कहा ये हो जाएगा b square sixteen a square minus four a c twelve b, और यहाँ से ये इक्वेशन बन गई। ए की वैल्यू फिक्स थी टू थ्री फाइव सेवन, ये पुट की यहाँ पे, तो टू पे ये सोलह हो गया, थ्री पे ये थर्टी सिक्स हो गया, फाइव पे बेटा ये हंड्रेड हो जाएगी वैल्यू, और सेवन पे ये वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी वन नाइन्टी सिक्स। उसके हिसाब से हमने थ्री से सबको डिवाइड कर दिया तो ये पाँच तक जाएगा, इसको थ्री से डिवाइड किया तो ट्वेल्व तक जाएगा, इसको थ्री से डिवाइड किया तो थर्टी थ्री तक जाएगा, इसको थ्री से डिवाइड किया तो सिक्सटी फाइव तक जाएगा। तो टोटल ऐड कर दिया मैंने इन सब का। हाँ टोटल सही है, टोटल देख लेना, टोटल में कुछ गड़बड़ तो नहीं है। सिक्सटी फाइव थर्टी थ्री कितना हो गया, नाइन्टी एट, हंड्रेड टेन, हंड्रेड फिफ्टीन आएगा बेटा, एक सौ पंद्रह ऐसी वैल्यूज पॉसिबल है। Yes, hundred and fifteen such values are possible. But अच्छा सवाल था ये, बट I am sure ये क्लियर हो गया होगा बच्चों को। चलें आगे बढ़े, चलो एक बार दोबारा ये लो, ये वाला क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन भी बड़े कॉमन है, बहुत जल्दी निकालोगे, चिंता मत करो। आ जाओ दोबारा से क्लास में। Alpha beta are the roots of this, हमें इसकी वैल्यू बतानी है। बच्चे कहते बड़े खतरनाक सा पूछा है सर, ना ना कुछ भी नहीं है। आप सारी बातें छोड़ो, ये बताओ अल्फा प्लस बीटा किसके बराबर था, minus b by minus b by a, तो टू आएगा बेटा। और अल्फा इंटू बीटा किसके बराबर था, आप कहेंगे सी बाय ए, तो तीन आएगा। चलो इसकी वैल्यू निकाल दिया हमें, इसमें से alpha cube beta cube common आ जाएगा, अंदर बचेगा अल्फा प्लस बीटा। ये हो गया अल्फा बीटा का whole cube into alpha plus beta. अब आप मुझे ये बताओ इसकी वैल्यू आपको गिवन है थ्री, तो थ्री का क्यूब हो गया। इसकी वैल्यू आपको गिवन है टू, तो ये टू लगा दो, तो can we से twenty seven into two, fifty four question का आंसर होना चाहिए। फिफ्टी फोर ही सवाल का सही उत्तर है, C Calcutta is the right answer of this question. तो I am sure बच्चों को अच्छे से समझ में आ रहे होंगे बेटा, जितना मैं पढ़ा रहा हूँ आप इतने के भी नोट्स अच्छे से बना लोगे। ये भी क्वेश्चंस आप पेपर में एक बार दोबारा रिवाइज करके चले जाओगे, आपकी तैयारी बहुत अच्छे, बहुत अच्छे लेवल पे होगी, बिलीव मी। बाकी आप प्रैक्टिस तो कर लेंगे तो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। चलो एक बार फिर दोबारा करते हैं एक और क्वेश्चन से। ये लो, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। क्या हमें अल्फा बीटा इसके रूट्स दिए हैं? मैंने कहा ऐसा कभी बोले तो सबसे पहले अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा तो निकाल ही लो। तो माइनस बी बाई ए क्या हो गया वन, और अल्फा इंटू बीटा क्या बन गया हमारा c by a which is four. हमें वैल्यू निकालनी है सर इसकी, तो क्या दिक्कत है, आप ये बताओ, इसको छोड़ो, आप इतना बताओ मुझे, क्या हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं? इसमें एलसीएम ले लो, कितना आएगा अल्फा बीटा, ऊपर आएगा बीटा प्लस अल्फा या अल्फा प्लस बीटा, एक ही बात है, माइनस टू अल्फा बीटा। अब वैल्यू पुट कर दो बेटा, जैसे अल्फा प्लस बीटा की वन है, अल्फा इंटू बीटा की फोर है, minus twice of alpha into beta four, तो one by four minus eight, can we say minus thirty one by four सवाल का उत्तर होना चाहिए। यही सवाल का सही आंसर है। वीडियो पसंद आया तो बेटा वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कमेंट बॉक्स में मुझे बताना ये वीडियो कैसा लगा आपको। बाकी आपकी तैयारी अच्छे से चलती रहे इसका हम पूरी मेहनत कर रहे हैं, पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आपको बेस्ट से बेस्ट कंटेंट दें। होमवर्क का टाइम आ चुका है, एक क्वेश्चन होमवर्क में रहेगा, जल्दी से इसे सेंड करो फटाफट से कमेंट बॉक्स में और बताओ इसका आंसर क्या होगा मुझे, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका होमवर्क रहेगा जो सामने दिख रहा है आपको स्क्रीन पे। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही करते हैं बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में इसी जोश इसी उमंग के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। Good bye to all of you.